Good morning guys, welcome to banking English mania का आज है उनतीस अगस्त और उनतीस अगस्त के the Hindu article में आप सबका स्वागत है। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का पहला वर्ड। पहला वर्ड है डिस डेप्रिकेट। इसका मतलब हो जाएगा विरोध करना या डिसअप्रूव को कहा जाएगा डेप्रिकेट। डिसअप्रूव मीन्स क्या होता है? अस्वीकार करना या फिर नापसंद करने को कहा जाएगा डिसअप्रूव। सिनोनिम होंगे इसके कंडेम, डिनाउंस, डिप्लोर, ये इसके सिनोनिम होंगे। डिप्लोर मीन्स होता है खेद प्रकट करना या दुखी होने को कहा जाएगा। डिनाउंस किसी की सार्वजनिक रूप से निंदा करना, ये होता है। कंडेम, कंडेम मीन्स क्या होता है? किसी का विरोध करना या फिर किसी को नीचा दिखाना, बी लिटिल करना, डिस डिसफेवर करना। डिसफेवर मीन्स क्या होता है? फेवर मीन्स होता है किसी को सपोर्ट करना, डिसफेवर किसी को सपोर्ट ना करना, ठीक है, तो ये हो जाएगा। और डेनिग्रेट होगा, नीचे नीचे दिखाना। डिसएस्टीम होगा, एस्टीम इसका होता है सम्मान करना, डिसएस्टीम उसकी निंदा करना, ठीक है। फ्रॉन ऑन होगा, फ्रॉन मीन्स क्या होता है? भौहें चढ़ाना, और फ्रॉन ऑन विरोध करना। डिस्पैरेज होगा, ये भी इसका एक सिनोनिम होगा। इसका मतलब क्या होता है? विरोध करना या फिर किसी को नीचा दिखाना, निंदा करना किसी की, ये होता है डिस्पैरेज। एंटीनिम क्या होगा इसका? अप्रूव करना, कॉम्प्लीमेंट देना, इंडोर्स करना, सपोर्ट को कहा जाएगा। एस्टीम किसी का आदर करना, ये इसका एंटीनिम होगा। एग्जाम्पल होगा इसका, बोथ पार्टीज डेप्रिकेटेड वॉर, दोनों ही पार्टियों ने युद्ध का विरोध किया, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है गैंगलिंग। इसका मतलब होता है दुबला या फिर जो थिन है वो होता है गैंगलिंग। जो लंबा टाइप का है लेकिन कैसा है, बेहुदा है, अजीब है, वो होता है गैंगलिंग। जैसे इमेज में दिख रहा होगा, ये आठ नौ फीट का इंसान है, सबसे दुनिया का सबसे लंबा आदमी है, ठीक है। तो जो है ये कैसा है, दुबला पतला है, एक्चुअल में लंबा तो है लेकिन दुबला पतला है, थिन है, लम टंगा टाइप का है, तो ये होता है गैंगलिंग। सिनोनिम होंगे इसके सिलेंडर, स्किनी, रेंजी, ये इसके सिनोनिम होंगे। सिलेंडर में क्या होता है, जो लंबा है पतला है वो होता है स्किनी, जो इस जिसको जो बिल्कुल हड्डियों का ढांचा है मतलब पतला है वो होता है स्किनी। रेंजी में क्या होता है, जो पतला है। एक और वर्ड आता है इसके लिए, दुबले पतले के लिए, लैंकी। इसका मतलब ही क्या होता है, दुबला पतला। आप इसको ऐसे लर्न कर सकते हो जैसे लौकी होती है, कैसी होती है, लंबी होती है, ठीक है, पतली होती है, लंबी होती है, तो लैंकी मतलब लौकी से समझ लो दुबला पतला। स्पिंडली होगा, इसका मतलब क्या होता है, दुबला पतला होगा। लीन, इसका मतलब क्या है, दुबला पतला। तो ये भी इसके सिनोनिम होंगे। एंटोनिम क्या होगा इसका, जो प्लम्प है, मोटे को कहा जाता है प्लम्प। स्टाउट है, हट्टा कट्टा है जो। बर्ली है, जो खूब मजबूत है, ठीक है। चबी, चबी मीन्स जो थुलथुला टाइप का है, खूब मोटा है, वो होता है चबी। ये इसके एंटोनिम होंगे।
एग्ज़ाम्पल हो।
होगा इसका Tom was a gangling boy with long legs. जो टॉम है वो दुबला पतला लड़का है, लंबी लंबी टांगों वाला या फिर दुबली पतली टांगों वाला, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है क्रोनी। इसका मतलब हो जाएगा घनिष्ठ या क्लोज को कहा जाएगा क्रोनी। जो आपका दोस्त है, बडी है, उसे कहा जाता है क्रोनी। जैसे इमेज में दिख रहा होगा, I love spending time with my crony. ये जो दो डॉगी हैं ये क्या कह रहे हैं, मुझे अपने घनिष्ठ के साथ टाइम बिताना अच्छा लगता है, तो ये होता है क्रोनी। सिनोनिम होंगे इसके इंटीमेट, फास्ट, चम, ये इसके सिनोनिम है। He is my chum friend, he is my fast friend, ठीक है। इंटीमेट ये भी क्या है, जो घनिष्ठता है, तो ये होता है इंटीमेट। तो ये इसके सिनोनिम होंगे। बडी होगा, फेलो होगा, चैंपियन होगा, ये भी क्या है, चैंपियन में भी क्या होता है, घनिष्ठता को कहा जाएगा। एसोसिएट होगा, जो आपका साथी है उसे कहा जाएगा एसोसिएट। कॉमरेड होगा, साथी को कहा जाता है। मैट, ये ही इज़ माई मैट, वो मेरा दोस्त है, सखा है, सखे को कहा जाता है मैट। कलीग, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। एंटोनिम क्या होगा, फो, इसका मतलब क्या हो जाएगा, शत्रु या दुश्मन को कहा जाता है फो। कंपटीटर, जो आपका कंपटीटर है। राइवल होता है, राइवल में भी क्या होता है, जो आपका विरोधी है या फिर कंपटीटर है। एडवर्सरी, जो आपका विरोधी है। अपोनेंट, ये इसके एंटोनिम होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका, he spent the evening drinking with his cronies. उसने जो है अपनी जो शाम है वो अपने दोस्त, घनिष्ठ दोस्तों के साथ ड्रिंक करने में बिताई। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं आगे। तो गाइज अगला वर्ड है रेलीगेट। इसका मतलब हो जाएगा निर्वासित करना या एक्सपेल करने को कहा जाएगा रेलीगेट। किसी को बाहर कर देने को कहा जाता है रेलीगेट। इसके दो तीन मीनिंग हैं। एक हो जाएगा डाउनग्रेड करना, किसी को उसके पोजीशन से निचले स्तर पर पहुंचाने को कहा जाएगा या उसका डिमोशन को कहा जाएगा रेलीगेट। एक मीनिंग ये हो गया। जैसे ऊपर सबसे पहले ऊपर देखो आप, जो इमेज में है उसको उसके पद से क्या किया जा रहा है, नीचे धकेला जा रहा है। इसका दूसरा मीनिंग होता है आउट करना, जैसे लेफ्ट में दिख रहा होगा, लेफ्ट वाली इमेज, उसमें क्या है, उसको बाहर किया जा रहा है, भगाया जा रहा है। और तीसरा मीनिंग होता है किसी को सत्ता सौंपना, हैंड ओवर करने को कहा जाएगा, कोई आ, काम देना, कंसाइन करना, ठीक है, वो होता है पास ऑन करने को कहा जाएगा रेलीगेट। तो ये भी इसका एक सिनोनिम होगा। तो इसके दो तीन मीनिंग है, किसी को सत्ता सौंपना या फिर हैंड ओवर करना कोई चीज़, और दूसरा क्या है, आउस्ट करना, बाहर निकालना, डाउनग्रेड करना, उसके पद से उसको डाउनग्रेड करना, नीचे करना। तो ये इसके सिनोनिम होंगे। बैनिश करना होगा, एग्जाइल होगा, आउस्ट, ये इसके सिनोनिम है। इनका मतलब क्या होता है, निकालने को कहा जाएगा, ठीक है। डेनिग्रेड होगा, नीचा दिखाना किसी को, डाउनग्रेड होगा, पास ऑन करने को कहा जाएगा। और डेलीगेट होता है, डेलीगेट क्या होता है, जो हमारा नुमाइंदा होता है या जो हमारा प्रतिनिधि होता है, कहीं पे कर रहा होता है या जिसको पदभार दिया होता है, वो होता है डेलीगेट। इंटरेस्ट, सत्ता सौंपने को कहा जाएगा इंटरेस्ट, ठीक है। एंटोनिम क्या होगा इसका? प्रमोट करना, किसी को, सिनोनिम क्या था इसका? डाउनग्रेड करना, उसके पदभार से करना और प्रमोट आगे बढ़ाना। होल्ड बैक करना, एम्बेरेस करना, गले लगाना, अपॉइंट करना, ये इसके एंटोनिम होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका, we shall relegate this problem to the organising committee. हम ये जो समस्या है इसको ऑर्गेनाइजिंग कमेटी को सौंप देंगे, ठीक है, तो ये हो जाएगा। और इसका जो दूसरा मीनिंग है निर्वासित करना, इसको आप ऐसे यूज कर सकते हो जैसे their football team was relegated, जो उनकी फुटबॉल टीम है उसको बाहर कर दिया था, ठीक है, तो इस तरीके से यूज होगा। अगला वर्ड है ससेप्टिबल। इसका मतलब क्या हो जाएगा? भोला या इम्प्रेशनेबल को कहा जाएगा। ससेप्टिबल जो किसी चीज़ के लिए क्या है, एकदम से कैसा है, वल्नरेबल है, सेंसिटिव है किसी चीज़ को लेकर, एकदम से वो जैसे इमेज में दिख रहा होगा यहाँ पे क्या है, कोरोना के टाइम पर कोरोना ने सबसे ज़्यादा उसको पकड़ा जो क्या था, ससेप्टिबल था, काफ़ी कैसा था, आ, किसी रोग के लिए क्या था, प्रोन था, आ, जो उस चीज़ से एकदम से इफेक्ट हो जाए वो होता है ससेप्टिबल। भोला इसलिए है, छोटे बच्चे कैसे होते हैं, भोले होते हैं, ससेप्टिबल होते हैं, उन्हें एकदम से बहलाए फुसलाया जा सकता है, उन्हें एक लॉलीपॉप दे के भी जो किडनैपर होते हैं वो उन्हें ठग लेते हैं, बेवकूफ़ बनाते हैं, तो ये होता है ससेप्टिबल, एकदम से जो दूसरे की बातों को मान ले। सिनोनिम होंगे इसके क्रेडुलस, सजेस्टिबल, वल्नरेबल, ये इसके सिनोनिम है। क्रेडुलस जो सीधा साधा है, भोला है, सजेस्टिबल जो एकदम से किसी की बात को मान ले, वल्नरेबल कमज़ोर है जो, सेंसिटिव है, प्रोन जैसे प्रोन टू डिजीज़, यहाँ पे इमेज में दिख रहा होगा ये क्या है, प्रोन टू डिजीज़ है, जिसको कोरोना एकदम से हो जाता है, या जिसको कोल्ड जैसे कि क्या होता है, he is prone to cold, वो उसे जो है जुकाम एकदम से हो जाता है, थोड़ी सी ठंडी पड़ी नहीं और उसको जुकाम हो जाता है, तो ये होता है प्रोन। गलीबल होगा, भोले भाले को कहा जाएगा, कहा जाएगा, या जो सीधा साधा है वो होता है गलीबल। तो ये इसके सिनोनिम होंगे। एंटोनिम क्या हो जाएगा इसका, जो स्केप्टिकल है, जिसके अंदर डाउट है, जो काफ़ी क्या है, डाउटी टाइप का है, एकदम से किसी को किसी पर यकीन नहीं करता है, वो होता है स्केप्टिकल। इम्यून होगा, जिसको कोई बीमारी नहीं होती वो सुरक्षित है, इम्यून है। रेजिस्टेंट, ये इसके एंटोनिम होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका, they only do it to tease him as he is too susceptible. वे उसको चिढ़ाने के लिए इसलिए ऐसा करते हैं क्योंकि वो क्या है, काफ़ी भोला भाला है, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है इम्बॉडी। इसका मतलब हो जाएगा उदाहरण होना या समाविष्ट होने को कहा जाएगा इम्बॉडी। जो एग्जाम्पलीफाई है मतलब मिसाल है, किसी चीज़ का उदाहरण है, वो होता है इम्बॉडी। या फिर किसी चीज़ को समाविष्ट करना, इंक्लूड करना, ये होता है इम्बॉडी। सिनोनिम होंगे इसके पर्सोनिफाई करना, सिंबोलाइज करना, इंक्लूड, ये इसके सिनोनिम है।
इंक्लूड किसी को समाविष्ट करना, सिंबलाइज जो संकेत होना किसी चीज़ का, ठीक है, या पर्सोनिफाई किसी चीज़ का उदाहरण होना, ये होंगे इसके सिनोनिम। डिमॉन्स्ट्रेट करना, कुछ चीज़ को प्रदर्शित करना, इलस्ट्रेट करना, ये भी इसके, इसका मीनिंग होगा, सेंस होगा, ठीक है, एम्बॉडी का। जैसे इमेज में दिख रहा होगा ये क्या कर रही है, अपनी बॉडी को दिखा रही है, एम्बॉडी कर रही है, इलस्ट्रेट कर रही है, डिमॉन्स्ट्रेट कर रही है, ठीक है, या उदाहरणात्मक बन रही है, या फिर इसने अपनी बॉडी को कैसा किया है, समाविष्ट किया हुआ है, एकत्रित किया हुआ है, ठीक है, तो ये सेंस देता है एम्बॉडी। एंटोनिम क्या हो जाएगा इसका, डिसएम्बॉडी, जो क्या है टूटा हुआ है या भंग हुआ रखा है वो होता है डिसएम्बॉडी। डिसइंटीग्रेट जो अलग है, इंटीग्रेट्स नहीं है। एक्सक्लूड जो बिल्कुल अलग है, अलग किया हुआ है, वो होता है एक्सक्लूड। तो ये क्या है, इसके एंटोनिम होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका words embody thoughts and feelings, जो वो शब्द हैं उसमें समाविष्ट हैं जो थॉट हैं, विचार और फीलिंग्स जो हमारी भावनाएँ हैं। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं आगे। तो गाइज अगला वर्ड है सेसेशन। इसका मतलब क्या हो जाएगा, समाप्ति या एंड को कहा जाएगा। सेसेशन जब किसी चीज़ की समाप्ति हो वो होता है सेसेशन। जैसे इमेज में दिख रहा होगा ये डोमिनेंट इफेक्ट है, आगे से अगर एक को टच करते करते वो सबको गिरा देगा, लेकिन उसने आगे हाथ लगाकर उसको समाप्त कर दिया, ख़त्म कर दिया, ठीक है। तो ये होता है किसी चीज़ का जो रुकावट होती है, स्टैंड स्टिल होती है, वो होता है सेसेशन। सिनोनिम होंगे इसके टर्मिनेशन, सीजिंग, कंज्यूमेशन, ये इसके सिनोनिम होंगे। टर्मिनेशन में क्या होता है, समाप्ति। जैसे can you terminate your bad habit of smoking, क्या तुम अपनी जो बैड हैबिट है स्मोकिंग की है उसे एंड कर सकते हो, ख़त्म कर सकते हो, ये होता है टर्मिनेशन। सीज करना, किसी चीज़ को ख़त्म करना। कंसुमेशन मतलब पराकाष्ठा तक पहुंचना या अंत तक पहुंचना, ये होता है कंज्यूमेशन। वाइंड अप करना होगा, ख़त्म करने को आ जाएगा रैप अप, कट ऑफ होगा, टर्मिनस होगा, ये भी इसके क्या होंगे, सिनोनिम होंगे। कट ऑफ होता है और क्या हाल्ट होता है, स्टैंड स्टिल, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। एंटोनिम क्या होगा इसका, जो कंटिन्यूएंस है, जो कंटिन्यूस चला रहा है, एक्सटेंशन है, लंबा खींचा जा रहा है, प्रोलोंगेशन है, परसिस्टेंस है, ये इसके एंटोनिम होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका the bombardment continued without cessation, जो गोलाबारी है वो लगातार बिना रुके चलती रही, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगला वर्ड है रिलेंटिंग। इसका मतलब क्या हो जाएगा, नरम पड़ जाना या वीकन पड़ने को कहा जाएगा रिलेंटिंग, जब कोई कमज़ोर पड़ जाए या फिर टू बी मर्सीफुल होने को कहा जाएगा रिलेंटिंग। जैसे यहाँ पे मदर है वो अपने बच्चे से चिड़ी थी, लेकिन वो क्या है लास्ट में रिलेंट हो गई, नरम पड़ गई, ठीक है, उसका चेहरा देखकर, मासूम चेहरा देखकर। तो ये होता है रिलेंटिंग, किसी के सामने मर्सीफुल हो जाना या गिव अप करना, यील्ड हो जाना, ये होता है। सिनोनिम क्या होंगे इसके, सबमिट होना, कंसीड, कैपुचुलेट, ये इसके सिनोनिम है। कैपुचुलेट मतलब झुक जाने को आ जाएगा, कंसीड किसी की बात को मान लेना, सबमिट करना, कैपुचुलेट करने को आ जाएगा। तो ये इसके सिनोनिम होंगे।
कुछ और सिनोनिम है जैसे एक्वियस होगा। एक्वियस क्या होता है? किसी का बिना विरोध के किसी की बात को मान लेना, ये होता है एक्वियस। अनबेंड होगा, नरम पड़ने को कहा जाएगा। गिव वे होगा, झुक जाने को कहा जाता है गिव वे। पीटी, मेल्ट, ये भी इसके सिनोनिम होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका द स्टॉर्म फाइनली रिलेंटेड, जो स्टॉर्म था फाइनली क्या हुआ, नरम पड़ गया, ठीक है। जो भूर्ण होता है, जो स्टॉर्म मतलब तूफान है, वो फाइनली क्या हो गया, शांत हो गया, तो ये हो जाएगा। अगला वर्ड है आउटराइट। इसका मतलब होता है सीधे तौर पर या डायरेक्टली को कहा जाएगा आउटराइट। जैसे इमेज में दिख रहा होगा ये क्या है, सीधे तौर पर बात कर रहे हैं, डायरेक्टली बात कर रहे हैं, तो ये होता है आउटराइट, जो क्या है फेस टू फेस है या डेफिनेट है, सर्टेन है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, वो होता है आउटराइट। सिनोनिम होंगे इसके एब्सोल्युटली, इंटायरली, फ्रैंकली, ये इसके सिनोनिम होंगे। एक फ्रेज है क्लियर कट, इसका मतलब क्या हो जाएगा, साफ तौर पर। ब्लैक एंड वाइट, इसका मतलब क्या है, जो बिल्कुल स्पष्ट है, वो होता है ब्लैक एंड वाइट। अनएम्बिगुअस, जिसमें कोई जो स्पष्ट है। एम्बिगुअस में क्या होता है, जो डबल माइंडेड है, जो अस्पष्ट है, वो होता है एम्बिगुअस। और अनएम्बिगुअस जो क्या है, स्पष्ट है। एंटोनिम क्या होगा इसका, जो इनडेफिनिट है, हेजिटेटिंग है, मिक्स्ड है, अनसर्टेन है, ये इसके एंटोनिम होंगे। एग्जाम्पल होगा इसका she asked him outright for a divorce, उसने सीधे तौर पर उससे डाइवोर्स के लिए पूछा, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। तो गाइज आज का रूट वर्ड है मानिया, इसका मतलब हो जाएगा मैडनेस, पागलपन को कहा जाएगा मानिया। अब देखते हैं इससे रिलेटेड वर्ड जैसे कोरियोमानिया। कोरियो मीन्स क्या होता है, डांस, और मानिया मतलब पागलपन। तो जिसको डांस को लेकर पागलपन है या अनकंट्रोलेबल अर्ज टू डांस, जो अनकंट्रोल करके डांस करने लगे, अपने आप पर कोई रोक नहीं और वो खुलकर डांस कर रहा है, ये होता है कोरियोमानिया। बिब्लियोमानिया होगा, बिब्लियो मीन्स क्या होता है, बुक्स, मानिया मतलब पागलपन, तो जिसके अंदर क्रेज़ है फॉर बुक्स और रीडिंग, ठीक है, ये होता है बिब्लियोमानिया। क्लिनोमानिया, क्लिनो मीन्स क्या होता है, बेड, क्लिनोमानिया तो जिसको बेड का पागलपन है। Excessive desire to remain in bed, जिसके अंदर बहुत ज़्यादा इच्छा होती है सिर्फ बेड में ही रहने की, ठीक है, वो उतारना नहीं चाहता बेड से, ये होता है क्लिनोमानिया। एंथोमानिया, एंथो मीन्स क्या होता है, फ्लावर्स को कहा जाता है, तो anthomania an intense fondness for flowers, जिसके अंदर क्या है, बहुत ही ज़्यादा क्या है, इच्छा है या फिर बहुत ही ज़्यादा पागलपन है फ्लावर्स को लेकर, ठीक है, तो ये होता है एंथोमानिया। और आइलोरोमानिया, आइलोरस एक रूट वर्ड है, इसका मतलब क्या होता है, कैट को कहा जाता है। तो आइलोरोमानिया जिसको, जिसके अंदर क्या है, कैट को लेकर पागलपन है, अ पैशन फॉर कैट्स, जो कैट्स का बहुत ज़्यादा शौकीन टाइप का है, वो होता है आइलोरोमानिया। तो ये हो जाएगा इसका आज का रूट वर्ड। बढ़ते हैं आगे। तो गाइज आज की पहली ईडियम है give someone the benefit of the doubt. इसका मतलब हो जाएगा ट्रस्ट what someone says.
जो कोई कह रहा है उस पर ट्रस्ट करने को कहा जाएगा give someone the benefit of the doubt. जैसे एग्जांपल है, I didn't know whether his story was true और not, but I decided to give him the benefit of the doubt. मुझे नहीं मालूम कि वो सही वो उसकी स्टोरी सच है या झूठ है, लेकिन मैंने डिसाइड किया है या निर्णय लिया है कि मैं उस पर विश्वास करूँगा, ठीक है, जो भी वो कह रहा है। तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। तो गाइज अगली ईडियम है अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। इसका मतलब क्या हो जाएगा, an apparent misfortune that eventually has good results. जो शुरुआत में मिसफॉर्च्यून लगे, मतलब बेकार लगे, और उसका जो एंडिंग हो इवेंचुअली लास्ट में क्या है, उसका जो रिजल्ट है वो क्या हो, अच्छा हो, वो होता है a blessing in disguise. Something that seems bad और unlucky at first but results in something good happening later. बाद में जो उसका रिजल्ट है वो अच्छा निकले, ठीक है, ये होता है अ ब्लेसिंग इन डिस्गाइज। जैसे एग्जांपल है, losing that job was a blessing in disguise really. मतलब क्या है इसका, उस जॉब को लूज करना एक्चुअल में क्या था मेरे लिए, जो उसका एंडिंग है वो बहुत ही अच्छा साबित हुआ। शुरुआत में बुरा लगा लेकिन लास्ट में उसका जो एंडिंग है वो अच्छा लगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगली ईडियम है नॉक वंस सॉक्स ऑफ। इसका मतलब हो जाएगा टू इम्प्रेस समवन, किसी को प्रभावित करने को कहा जाएगा नॉक वंस सॉक्स ऑफ। जैसे एग्जाम्पल है, this song will knock your socks off. ये सॉन्ग है ये तुम्हें प्रभावित कर देगा या फिर ये तुम पर इम्प्रेस डाल देगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। अगली इडियम है be the butt of someone's jokes. मतलब क्या है, to be a person who is joked about और लाफ्ड एट। ऐसा पर्सन होना जिस पर क्या है आ, लोग जोक करें या हंसें, उसे कहा जाएगा be the butt of someone's jokes. जैसे जोकर होता है उस पर लोग हंसते हैं, ठीक है, तो ऐसा पर्सन होना कोई भी पसंद नहीं करता है। Nobody likes to be the butt of someone's jokes, ठीक है। एग्जाम्पल है इसका, he was sick of being the butt of their jokes. वह उनके मजाक के पात्र, मजाक का पात्र बनने से तंग आ गया था, ठीक है, तो ये हो जाएगा इसका एग्जाम्पल। बढ़ते हैं आगे। तो गाइज ये क्विज थी जो आपको सॉल्व करनी थी। क्या था, every leaf and every flower proclaim the glory of God. तो इसमें एरर फाइंड करनी थी। क्या था, हर पत्ता और हर फ्लावर, हर फूल भगवान की महिमा को प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे एवरी लगा हुआ है और एवरी लीफ और एवरी फ्लावर, तो कहीं पे अगर एवरी लगा है या ईच लगा है तो ध्यान देना। उसके बाद नाउन किसमें है, तो अगर वो सिंगुलर में है तो वर्ब भी क्या आएगी, सिंगुलर में आएगी, ठीक है। तो एवरी लीफ है सिंगुलर है, एवरी फ्लावर, फ्लावर भी क्या है सिंगुलर है, तो प्रोक्लेम क्या है प्लुरल नहीं हो सकता, इसको भी क्या है सिंगुलर करना पड़ेगा, तो प्रोक्लेम्स होगा। Every leaf and every flower Proclaims the glory of God. तो ये इसका सही वो होगा। आ, कुछ और समझो इसको नीचे आ, क्या है, every boy and every girl has gone. अब बीच में एंड लगा है तो आप एंड समझकर इसमें हैव मत लगाना, इसमें भी क्या आएगा, सिंगुलर आएगा, क्योंकि एवरी के बाद क्या है, जो नाउन है वो सिंगुलर है, ठीक है। वैसे नीचे देखो every boy and every girl, यहाँ पे भी क्या है, एंड से जुड़ गया है तो क्या आएगा, हैज़ आएगा, क्योंकि आगे एवरी लगा है या ईच लगे, दोनों में ये होगा, ठीक है। और ये नीचे वर्ड दिया था मैंने क्या, स्टेशनरी और स्टेशनरी में क्या अंतर है। तो अगर ई आर वाई आए तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, लेखन सामग्री, और स्टेशनरी जो स्थिर है, अचल है, ठीक है, तो ये हो जाएगा स्टेशनरी अगर ए आर वाई है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अब आगे। तो गाइज आज आपको बताना है कॉम्प्लीमेंट और कॉम्प्लीमेंट में इन दोनों में क्या अंतर है। अगर ई हो तो क्या अंतर, क्या मीनिंग होगा उसका, और आई हो तो क्या मीनिंग होगा। और अगला आपको सॉल्व करना है is there any further reasons you can give us for your failure, इसमें कहाँ पे एरर है ये भी आपको फाइंड करनी है। तो गाइज आज के लिए बस इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद।